हेलो बच्चों, आज हम क्लास इलेवेंथ के दृढ़ पिंडों की घूर्णन गति के Numerical को लेके आए हुए हैं। यहाँ पर इस लेसन के Numerical देखने से पहले आपके स्क्रीन पर कुछ फॉर्मूले दिए गए हैं, आप उसको देख लें। और यदि आपने इससे पहले वाले पार्ट के Numerical नहीं देखे हैं तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर आपको सभी पार्ट सीरियल से मिल जाएंगे। बच्चों, पहला नंबर सवाल पढ़ते हैं। एक पहिया जो विरामावस्था में है, मतलब प्रारंभिक वेग जीरो होगा। विरामा बच्चों, जब विरामा कहेगा तो इसका मतलब परा यू यू ओमेगा नॉट क्या होगा, जीरो होगा। घूर्णन गति के Numerical है ना बच्चा। इसके बाद तीन रेडियन पर सेकंड का कोणीय त्वरण। बेटा कोणीय त्वरण क्या होता है, अल्फा। कितना दिया है, तीन रेडियन प्रति सेकंड स्क्वायर। कह रहा है इसके अंतर्गत दो सेकंड तक घूमता है, टी की वैल्यू दिया है दो सेकंड, तो कितना कोणीय वेग अर्जित करेगा, ओमेगा पूछ रहा है। और कह रहा है उसका कितना विस्थापन होगा, थीटा भी पूछ रहा है। चलिए बच्चों, यहाँ पर हम इस सवाल को हल करने के लिए अब आपको एक फार्मूला बताते हैं। सबसे पहला है कोणीय गति का प्रथम, कोणीय गति का फर्स्ट समीकरण। फर्स्ट समीकरण क्या होता है बच्चों, ओमेगा बराबर omega naught plus alpha T. आइए बच्चों, यहाँ पर वैल्यू को हम पुट करना चाहते हैं और सवाल को हल करना चाहते हैं। ओमेगा की वैल्यू फाइंड करनी है बच्चों। ओमेगा नॉट है जीरो प्लस अल्फा, अल्फा की वैल्यू तीन है, इंटू टी, टी की वैल्यू है दो, तो ओमेगा बराबर तीन दूनी छः मात्रक होता है रेडियन प्रति सेकेंड। तो बच्चों ये ओमेगा की वैल्यू आ चुका है, इसे आप एक नोट कर लें। ठीक है, तो बेटा गति का तृतीय समीकरण, द्वितीय समीकरण, कोणीय गति का सेकंड समीकरण, सेकंड समीकरण क्या था, थीटा बराबर ओमेगा नॉट टी प्लस एक बटे दो अल्फा टी स्क्वायर, ये होता है फार्मूला। अब हम यहाँ पर रखने जा रहे हैं वैल्यू को, जीरो, ओमेगा नॉट की वैल्यू जीरो, टी, टी की वैल्यू है दो प्लस एक बटे दो अल्फा, अल्फा की वैल्यू है तीन, टी की वैल्यू है दो का स्क्वायर। तो बच्चों दो से दो कैंसिल, ये जीरो हो जाएगा और प्लस दो तिहाई छः हो जाएगा, तो थीटा आपका आएगा सिक्स रेडियन।
तो आपका आंसर आ चुका है, अब इसे नोट कर लो। चलिए बच्चों दूसरा नंबर सवाल, एक कार जो विरामावस्था में है, जब विरामावस्था कहेगा तो ओमेगा नॉट जीरो लेंगे, रेस्ट होता है, रेस्ट माने विरामावस्था, ठीक है। और कह रहा है चार रेडियन पर सेकंड के कोणीय त्वरण, अल्फा की वैल्यू है चार रेडियन प्रति सेकंड स्क्वायर के कोणीय त्वरण से यह कितने समय में, बेटा टी पूछ रहा है, कितने समय में पाँच सौ चक्कर प्रति मिनट लगाएंगे। तो बेटा यहाँ एन की वैल्यू जो दिया है प्रति मिनट है ना, तो इसको सेकंड में बदलना पड़ेगा। आठ सौ चक्कर प्रति मिनट है, तो एक काम करो इसको सेकंड में बदलो, तो आठ सौ बटे साठ अभी हो जाएगा चक्कर प्रति मिनट। समझ गए बेटा, ये आंसर आपका एन की वैल्यू कन्वर्ट हो गया। कह रहा है इस इतने समय में कोणीय विस्थापन कितना होगा, थीटा पूछ रहा है, कोणीय विस्थापन होता है। चलिए बच्चों हम आपको कुछ फार्मूले बताने जा रहे हैं। टी निकालना है तो बेटा आप टी निकालने का एक ही तरीका है कि घूर्णन गति का प्रथम समीकरण लगा दें, लेकिन बेटा वेग भी तो नहीं पता, ओमेगा, ओमेगा निकालने के लिए आपको एन दिया है, कोणीय वेग, तो कोणीय वेग का फार्मूला यहाँ लिख दें, लिख दे रहा हूँ ओमेगा बराबर टू पाई एन। बेटा आप बताइए टू पाई का मान बाईस बटे सात, एन का मान आठ सौ बटे साठ। तो बच्चों इसको जब सॉल्व करेंगे जीरो जीरो कट गया, और भी बाकी सब जब इसको काटेंगे तो ये आएगा, सॉल्व कर लेना, इसका गुणा भाग करेंगे छः सत्ते दो का दो, दो से काट दो इसको आप पहले, तब हम सॉल्व करते हैं। दो तिहाई छः, यहाँ चालीस हो जाएगा। अब बेटा जब सबका गुणा करेंगे सात से इक्कीस हो जाएगा, और ऊपर जब गुणा करेंगे तो सत्रह साठ आएगा और बटे में इक्कीस आएगा। क्या है, रेडियन प्रति सेकंड ये मात्रक हो जाएगा। बेटा ये मेरे पास ओमेगा आ गया, ठीक है। इसका क्या काम है, इसका काम है टी निकालने के लिए हमारी हेल्प करेगा। तो टी कैसे निकालेंगे आइए देखते हैं। तो आप कोणीय, कोणीय गति का फर्स्ट समीकरण लिखिए। क्या बेटा, ओमेगा बराबर omega naught plus alpha T होता है। यहाँ पर मान को हम पुट करना चाहते हैं, ओमेगा की वैल्यू सत्रह साठ बटे इक्कीस बराबर ओमेगा नॉट की वैल्यू जीरो, अल्फ़ा की वैल्यू चार इंटू टी। तो बच्चों जब चार से इसको काटेंगे, समझिएगा, जब इसको हम सॉल्व करेंगे इसके से कट जाएगा क्या, सात छः छः बारह क्या नहीं कटेगा, तो चार से इसको काटें, ठीक है बच्चों, इसको चार से काटने जा रहे हैं, तो चार कम चार, देखिए आइए जीरो है ना, चार कम चार, चार चौक सोलह, एक इधर चार चौक सोलह जीरो, कितना है चार सौ चालीस आ गया, चार सौ चालीस बटे इक्कीस बराबर टी। चलिए बच्चों इसके बाद हमें थीटा निकालना है। थीटा निकालने के लिए सबसे पहले हम एक फार्मूला लिखेंगे। जैसे फार्मूला है घूर्णन गति का, कोणीय गति लिखो या घूर्णन गति लिखो, बात एक ही है, क्यों, घूर्णन गति का सेकंड समीकरण, सेकंड समीकरण क्या था बताइए। आपको पता है थीटा बराबर omega naught T plus half alpha T square. अब ये यहाँ पर मान को रखते हैं तो आप बताइए बच्चों, थीटा बराबर ओमेगा नॉट की वैल्यू जीरो है, टी की वैल्यू अभी पर निकाला अभी हमने बीस इक्कीस प्लस एक बटे दो अल्फ़ा, अल्फ़ा की वैल्यू कितनी है चार और इंटू टी का स्क्वायर, टी की वैल्यू इक्कीस है, देख लीजिए। अब मेरा जीरो गुणा करेंगे जीरो हो जाएगा। अब दो से काटेंगे तो दो कम दो दूनी चार, दो गुणे इक्कीस का गुणा इक्कीस में करेंगे इक्कीस, चार सौ इकतालीस आएगा। जब इसका इसमें गुणा करेंगे दो कम दो, दो चौको आठ, दो चौको आठ, तो कितना आ गया आठ सौ बयासी रेडियन आपका आंसर आ चुका है बच्चों, इसको नोट कर लो। चलिए बच्चों तीसरा नंबर सवाल देखिए क्या दे रहा है। कह रहा है एक रेलगाड़ी का पहिया छः चक्कर प्रति सेकंड, बच्चों यहाँ पर एन दिया आपको, छः चक्कर प्रति सेकंड लगाता है और कह रहा ब्रेक लगाने पर वह बारह सेकंड में रुक जाती है। ब्रेक ब्रेक लगाने पर टी की वैल्यू दिया बारह सेकंड। बच्चों जब वो बारह सेकंड में रुकती है तो यहाँ पर अंतिम वेग जीरो हो जाता है, जीरो लेंगे क्योंकि रुक रही है, क्या हो रही है, रुक रही है, रुक मतलब रही है, ये बारह सेकंड बाद रुक जाती है। तो उत्पन्न कोणीय मंदक ज्ञात कीजिए बच्चों, कोणीय मंदक अल्फा होता है, इसे कोणीय मंदक भी कहते हैं, कोणीय मंदक, ठीक बच्चों। तो बच्चों आइए यहाँ पर पहले हम ओमेगा नॉट निकालते हैं। तो ठीक है बच्चों, मंदक मंदन एक ही होता है। आइए अब यहाँ पर हम निकालते हैं अल्फ़ा, अल्फ़ा निकालना हमें, और दूसरी बात ओमेगा नॉट की वैल्यू भी निकालते हैं। चलो भैया घूर्णन गति का, घूर्णन गति का प्रथम समीकरण बताइए। प्रथम समीकरण होता है बच्चों ओमेगा बराबर omega naught plus alpha T. तो बच्चों ओमेगा जीरो है, ओमेगा क्या है, ओमेगा नॉट को लिख सकते हैं two pi N plus alpha T लिख सकते हैं ना। हमें अल्फ़ा निकालना है तो एक काम करिए, वैल्यू को पुट करिए, जीरो बराबर टू पाई की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर पाई की वैल्यू थ्री दशमलव one four into N, N कितना है बच्चों छः, प्लस अल्फ़ा टी। तो बच्चों जब इन तीनों का आप गुणा करेंगे तो आपका आंसर आएगा three seven point six eight, ये आ जाएगा बेटा। जब आप दो गुणे तीन थ्री दशमलव वन फोर और गुणे सिक्स करेंगे ये आपका आंसर आएगा अल्फ़ा टी। टी की वैल्यू आप बारह सेकंड यहाँ रखेंगे। तो बच्चों आप इसको यहाँ जब भेजेंगे या तो आप इसको इधर लाएंगे तो माइनस अल्फ़ा गुणे बारह बराबर सैंतीस दशमलव सिक्स एट आएगा। अब बारह किसमें जब आप डिवाइड देंगे माइनस अल्फ़ा बराबर, जब बारह किसमें आप भाग देंगे तो आपका आंसर आएगा थ्री दशमलव वन फोर। क्या आ जाएगा बच्चों, माइनस को माइनस को उधर भेज दोगे, माइनस का मतलब मंदक होता है तो अल्फ़ा बराबर माइनस का थ्री दशमलव वन फोर, ठीक है, क्या होगा रेडियन प्रति सेकेंड स्क्वायर आपका आंसर आएगा। नोट कर लो बच्चों। चौथे नंबर सवाल में कह रहा है, पढ़िए आपके स्क्रीन पर दिया पचास ग्राम द्रव्यमान का एक पिंड है, ठीक है। तो यहाँ एम की वैल्यू दिया पचास ग्राम, एम की वैल्यू आपको दिया पचास ग्राम, ठीक बच्चों। और कह रहा है इसमें अपने चारों वृत्ताकार मार्ग में घूम रहा है, घूर्णन अक्ष से पिंड की जो दूरी है केंद्र, केंद्र से जो दूरी है बच्चों उससे दूरी हम आर मान ले रहे हैं। यहाँ आपको दिया पचास सेंटीमीटर बच्चों दिया है। तो पिंड का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात कीजिए बच्चों। जड़त्व आघूर्ण आई होता है, आई ज्ञात करने के लिए कह रहा है, जिससे हम लोग जड़त्व आघूर्ण के नाम से जानते हैं, ठीक बच्चों। अब आइए हम आपको इसका फार्मूला बता रहे हैं, इसका फार्मूला लगा के इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे। तो बच्चों सबसे पहले आप इनको चेंज करेंगे, किसमें चेंज करेंगे हम आपको बता दें कि इसको किलोग्राम में चेंज करेंगे। तो 50 गुणे दस की पावर माइनस तीन से गुणा करेंगे, ये किलोग्राम में चेंज हो जाएगा, मतलब एक हज़ार से भाग देंगे, वही एक हज़ार से जो भाग देते हैं वो पावर ऊपर जाके माइनस हो जाती है। अब आप इसको क्या करेंगे, पचास गुणे दस की पावर माइनस दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये मीटर में बदल जाएगा। तो उसके बाद हम आपको फार्मूला बता दें, जड़त्व आघूर्ण का जो फार्मूला होता है बच्चों, आई बराबर होता है एम आर स्क्वायर। क्या होता है बच्चों, आई बराबर एम आर स्क्वायर। तो एम, एम की वैल्यू कितनी है, पचास गुणे दस की पावर माइनस तीन, देख लीजिए माइनस तीन इंटू आर की वैल्यू कितनी है, पचास गुणे दस की पावर माइनस दो का होल स्क्वायर। तो बच्चों आइए थोड़ा इसको सॉल्व कर लेते हैं हम।
पहले आइए कि सब और सॉल्व कर लें। तो पचास ये पचास ये, तो पचम पच, तो एक काम करिए पचास गुणे पचास गुणे पचास, तीन लिख दें, इसका स्क्वायर कर देंगे, एक ये पचास इंटू टेन की पावर माइनस तीन, दो दूनी चार तीन सात हो जाएगा। फिर समझिए दो दूनी चार और तीन सात जुड़ गया। अब आइए तीन जीरो इसको देते हैं हम, तो आई बराबर क्या होगा, पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस आ जाएगा। एक दो तीन जीरो इसको दे देंगे, तीन जीरो प्लस हो जाएगा, जब माइनस सात में प्लस तीन करेंगे तो माइनस का चार आएगा। तो बच्चों इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलने के लिए हमें सौ से भाग देना पड़ेगा और सौ से गुणा करना पड़ेगा। जब हम सौ से भाग देंगे तो आएगा one point two five into ten की पावर, ये दो प्लस लिखेंगे तो माइनस दो हो जाएगा। भाई दस की पावर दो और माइनस का चार प्लस का दो घटाएंगे तो ये आ जाएगा आपका आंसर। अब इसको बेटा किस में लिखेंगे, किलोग्राम मीटर क्यूब में। तो बच्चों इस आंसर को आप लोग नोट कर लीजिए। चलिए बच्चों पांचवा नंबर सवाल देखते हैं, इसमें क्या दिया है। इस पांचवें नंबर सवाल में आपको हाइड्रोजन परमाणु का द्रव्यमान दिया है। कितना दिया है इसका द्रव्यमान, सत्रह, one point six into ten की पावर ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। और आपको इसमें दिया है दूरी टू आर माने, क्योंकि दोनों परमाणु के बीच की दूरी है माइनस दस मीटर। आपको कैसे पता मैंने टू आर माना, बताते हैं हम आपको अभी, समझिए आप, सब्र करिए ज़रा। जड़त्व आघूर्ण क्या होता है, आई क्या होता है बच्चों, जड़त्व आघूर्ण का फार्मूला होता है ये, ठीक है। आइए अब इसको निकालते हैं, उसके लिए आइए पहले समझ जाते हैं हम आपको। ये मान लिया एक हाइड्रोजन का अणु है, एक ये हाइड्रोजन का अणु एच टू होता है ना, तो एच टू का जो अणु होता है एच टू, उसको लिख सकते हैं एच डॉट एच, ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड है बेटा। ए बी एच होगा, एक ए बी एच होगा, तभी एच टू बनता है। तो बेटा ये दूरी होती है आर, ये दूरी क्या होती है आर, ए बी दूरी क्या होती है आर होती है। तो समझिएगा अब ये क्या, यहाँ से यहाँ की दूरी हो गई टू आर, आर और are to are, तो हमें आर चाहिए। तो अगर यहाँ दो से हम काट दे तो आर की वैल्यू मेरी क्या आएगी, जब दो से आप इसको काटेंगे तो आपके आर की वैल्यू आएगी दो गुणे दस की पावर माइनस दस मीटर, ये आएगी बेटा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा। ये आर का मान हम फार्मूला क्या बनाने जा रहे हैं, आई बराबर एम आर स्क्वायर, पहले वाले एटम का फिर दूसरे वाले का भी होगा एम आर स्क्वायर। तो टोटल आपका क्या हो जाएगा बेटा formula, two M R square. बच्चों यहाँ पर हम वैल्यू को पुट करने जा रहे हैं, टू इंटू एम, एम की वैल्यू कितनी है one point seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन, और आर की वैल्यू कितनी है बच्चों, दो गुणे दस की पावर माइनस दस का होल स्क्वायर। तो बच्चों आइए यहाँ पर गुणा करते हैं, सत्रह दूनी चौंतीस, थ्री दशमलव फोर इंटू टेन की power minus twenty seven into, जब दो का स्क्वायर करेंगे चार आएगा, इंटू टेन की पावर दस दूनी पावर में पावर का गुणा होता है बच्चों। अब आइए यहाँ पर बेटा इसका हम इससे गुणा करने जा रहे हैं, करिए तो चार चौक सोलह का छः हासिल लगा एक, चार तीन बारह, एक तेरह, तो आपका आंसर आ जाएगा तेरह दशमलव सिक्स इंटू टेन की पावर सत्ताईस और बीस फोर्टी सेवन हो जाएगा। मात्रक होगा किलोग्राम मीटर स्क्वायर। बच्चों यहाँ पर क्या करेंगे हम, इसको डिब्बे में पैक कर दिया, या आप इस आंसर को नोट कर लीजिए। चलिए बच्चों हम सवाल नंबर सिक्स पढ़ते हैं। एक समबाहु त्रिभुज है। बच्चों आइए एक हम समबाहु त्रिभुज बनाते हैं, जो जो कह रहा पहले वो करते हैं। उसके बाद ये जो ये समबाहु त्रिभुज है, प्रत्येक की भुजा जीरो दशमलव फाइव मीटर, जीरो दशमलव फाइव मीटर और जीरो दशमलव फाइव मीटर और जीरो दशमलव फाइव मीटर है। तो बच्चों आपको एक बात बता दें, इसका नाम ए दे दिया, इसका नाम बी दे दिया, इसका नाम सी दे दिया, और इन तीनों पे आप इन पे सब में द्रव्यमान की वैल्यू भी दिया है। देखिए बेटा इसका जो द्रव्यमान है आपको वो एक किलोग्राम दिया है, समझिएगा इसका द्रव्यमान कितना है, एक किलोग्राम। इसको हम एम वन लेट कर ले रहे हैं, और इसका द्रव्यमान आपको दिया है दो किलोग्राम। बच्चों एम थ्री का आपको द्रव्यमान जो दिया है वो है तीन किलोग्राम, ठीक है। अब अब ये समझिएगा ये आर का काम आपका करेगा, ये दो जो है आर का काम करेगा। इस क्वेश्चन में एक चीज़ और कह रहा है कि इसमें लंबवत आपको ज्ञात करना है, ए के लंबवत जड़त्व आघूर्ण बताना है ना। तो ए से गुजर गुजरने वाले त्रिभुज, देखिए कह रहा है ए से गुजरने वाले बेटा, जो ए से गुजरेगा तो ये वाली लाइन गुजरेगी ए से, इस वाला ना, तो इन इनका हम जड़त्व आघूर्ण निकालेंगे, बात समझिएगा। ए से गुजरने वाला, एक बार इससे वाला, एक बार इससे वाला, ये समझिए, एक बार इस पॉइंट से, एक बार इस पॉइंट से, एक बार इस पॉइंट से हम निकालेंगे। तो आप समझिएगा यहाँ पर इस वाले पॉइंट और इस वाले पॉइंट, देखिए एक बार बी पे मिल रहा है, एक बार सी पे, तो यहाँ पर जो जड़त ए से ए से गुजरने गुजरने वाले, तो जड़त्व आघूर्ण अगर हम लिखें, जड़त्व आघूर्ण, तो फार्मूला क्या होगा बेटा, आई बराबर, देखिए एक तो ये गुजर रहा है लाइन, तो क्या होगा एम टू आर स्क्वायर, और दूसरा ये गुजर रहा है एम थ्री आर स्क्वायर. तो बच्चों वैल्यू को पुट करिए, एम का मान कितना दिया है, ध्यान से देखिए, एम की वैल्यू आपको गिवन है, एम टू की वैल्यू दो गुणे और आर की वैल्यू कितनी बच्चों, आर की वैल्यू जीरो दशमलव फाइव प्लस एम थ्री कितना है तीन, और आर की वैल्यू कितनी है जीरो दशमलव फाइव। तो बच्चों आई बराबर, तो आप समझिए जीरो दशमलव फाइव का स्क्वायर टू जीरो दशमलव टू फाइव और तीन इसका स्क्वायर करेंगे जीरो दशमलव टू फाइव। तो जब बेटा इसमें गुणा करेंगे तो पच्चीस दूनी पचास, तो जीरो दशमलव फाइव जीरो हो जाएगा, और पच्चीस तिया पचहत्तर, तो जीरो दशमलव सेवन फाइव हो जाएगा। बच्चों आप इनको जोड़ दीजिए तो यह आ जाएगा वन दशमलव टू फाइव, वन दशमलव टू फाइव किलोग्राम मीटर स्क्वायर। ये आपका आंसर आ गया बच्चों, इसको आप नोट कर लीजिए।
चलिए बच्चों, इसके बाद सवाल नंबर हम सातवां पढ़ रहे हैं। कह रहा किसी छड़ की लंबाई के लंबवत द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाले अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण आपको दिया है। बच्चों इस सवाल में आपको आई की वैल्यू गिवन है कितना, दो ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर दिया है और कह रहा है कि इस छड़ की लंबाई के लंबवत छड़ के सिरे से गुजरने वाले अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण बताइए। देखिए बच्चों, पहला क्या है, छड़ के लंबवत द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाला, दूसरा छड़ के लंबाई के लंबवत गुजरने वाला। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले हम फार्मूला लगाते हैं। बच्चों द्रव्यमान केंद्र से पहले समझिएगा, पहले नंबर में क्वेश्चन में कह रहा है ना, लंबाई के लंबवत के लंबवत द्रव्यमान केंद्र से, द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाले गुजरने वाले अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण। ठीक बच्चों, क्या होगा, आई बराबर एम एल स्क्वायर बटे बारह, समीकरण एक मान ले रहे हैं। अब इसकी वैल्यू आपको दिया है, देखिए भैया इसमें आई की वैल्यू कितनी दिया है आपको, आई बराबर दिया है, सवाल में पढ़िए दो, देखो ये आई की वैल्यू दिया है ना, आई की वैल्यू बच्चों यहाँ पर दिया है, तो आप क्या करेंगे, आई की वैल्यू यहाँ पर रख लेंगे, अभी बाद में रख लेंगे। और दूसरे पॉइंट में क्या निकालना है, कह रहा है लंबाई के लंबवत छड़ के सिरे से गुजरने वाले। क्वेश्चन में क्या कह रहा है बेटा, लंबाई के लंबवत द्रव्यमान की जगह जो है उसमें कह रहा छड़ के सिरे से से गुजरने वाले अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण। तो बच्चों यहाँ पर I dash मान ले रहे हैं हम, तो इसका जो फार्मूला होगा एम एल स्क्वायर बटे तीन, समीकरण क्या हो जाएगा, समीकरण ये दो हो जाएगा। अब हम भाग देंगे, कैसे देंगे भाग, आइए देखते हैं। समीकरण बच्चों यहाँ पर हम समीकरण दो में एक का भाग देने जा रहे हैं। समीकरण दो क्या है, I dash, और समीकरण एक क्या है, आई। ठीक बच्चों, बराबर। तो उसके बाद I dash में पहले I dash लिखेंगे एम एल स्क्वायर बटे तीन, उसके बाद बेटा भाग जब देंगे तो उल्टा हो जाएगा, गुणा हो जाता ना, बारह ऊपर हो जाएगा और एम एल स्क्वायर नीचे हो जाएगा, तो इससे ये कट जाएगा। तो आप बताइए क्या बचा, I dash बटे आई, आई की वैल्यू कितनी है, दो, ठीक है। उसके बाद बराबर, उसके बाद क्या बचा, बारह बटे तीन, तो तीन का बारह में भाग देंगे आएगा चार, तो I dash बराबर आया आठ, और यूनिट क्या दिया है, ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बच्चों ये आंसर आ चुका है, आप इसे नोट कर लो।
चलिए बच्चों आठवां नंबर सवाल पढ़ते हैं। आठवें नंबर सवाल में क्या कह रहा है, एक गति पालक चक्र का जड़त्व आघूर्ण चार किलोग्राम प्रति मीटर स्क्वायर दिया है। जड़त्व आघूर्ण क्या होता है, आई। आई की वैल्यू कितनी दिया बच्चों, चार किलोग्राम मीटर स्क्वायर। और इसमें क्या कह रहा है, इस पर दस न्यूटन मीटर का बल आघूर्ण लगता है। बेटा बल आघूर्ण होता है टाउ, कितना दिया है, दस न्यूटन मीटर का बल आघूर्ण लगता है। तो कितना कोणीय त्वरण उत्पन्न होगा, अल्फा पूछ रहा है बच्चों। चलिए आइए हम इसमें आपको फार्मूला बताते हैं। बेटा एक फार्मूला होता है, संबंध बताया था आई और ना जड़त्व आघूर्ण और जड़त्व बल आघूर्ण में संबंध क्या होता है, टाउ बराबर आई इंटू अल्फा। यह फार्मूला याद रखिए। यहाँ पर वैल्यू को पुट करते हैं, टाउ की वैल्यू है दस, आई की वैल्यू है चार, अल्फा। बच्चों यहाँ से अगर हम अल्फा निकालें, चार को नीचे ले जाएंगे तो दस बचे चार बराबर अल्फा। तो अल्फा का जब दस में चार को पहले दो से काटेंगे, दो पंचे दस, दो दूनी चार, तो अल्फा बराबर इसमें जब भाग देंगे तो टू पॉइंट फाइव रेडियन प्रति सेकंड स्क्वायर आएगा बच्चों। आप इसे नोट कर लो। अब हम सवाल नंबर नाइन नंबर देख रहे हैं, पढ़िए क्या कह रहा है नाइन नंबर सवाल में। कह रहा है यदि कोई पिंड चालीस न्यूटन मीटर का बल आघूर्ण लगाता है, टाउ कितना दिया है, चालीस न्यूटन मीटर का क्या लगाता है, बल आघूर्ण लगाता है। तो इस पर दस न्यूटन मीटर का बल आघूर्ण, सॉरी बेटा, चलिए बच्चों, चलिए बच्चों नाइन नंबर सवाल पढ़ रहे हैं। कह रहा है एक गति चा चक्र का जड़त्व आघूर्ण। चलिए बच्चों नाइन नंबर सवाल पढ़ रहे हैं। यदि एक पिंड पर चालीस न्यूटन मीटर का बल आघूर्ण लग रहा है बच्चा, बच्चों इसमें बल आघूर्ण का फार्मूला होता है टाउ, टाउ बराबर चालीस न्यूटन मीटर है। और क्या कह रहा है इसमें, दस रेडियन पर सेकंड का कोणीय त्वरण है। बच्चों अल्फा दिया है दस रेडियन प्रति सेकंड स्क्वायर। और क्या कह रहा है आगे, तो पिंड का जड़त्व आघूर्ण क्या होगा बच्चों, आई, आई पूछ रहा है, जिसे बोलते हैं जड़त्व आघूर्ण, मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोलते हैं, जड़त्व आघूर्ण। तो बच्चों हम आपको फार्मूला बता दें, फार्मूला क्या था, इससे पहले वाले सवाल में जो फार्मूला यूज किया था वही हम यहाँ भी यूज करेंगे। टाउ बराबर आई अल्फ़ा। यहाँ पर वैल्यू को हम पुट करने जा रहे हैं। टाउ की वैल्यू कितनी है चालीस, आई की वैल्यू निकालनी है इंटू दस। तो बच्चों यहाँ पर हम जीरो से जीरो काटने जा रहे हैं, कोई मना नहीं करेगा हमको काटने से। तो आई बराबर कितना आ गया बच्चों, चार, क्या मात्रा क्या हुआ, किलोग्राम मीटर स्क्वायर। ये है आंसर हमारा भाई, आई बराबर चार ही तो बचा, नोट कर लो।
दसवां नंबर सवाल क्या कह रहा है? कह रहा है एक पिंड का जड़त्व आघूर्ण दिया है। जड़त्व आघूर्ण क्या होता है? आई कितना दिया है? Two point five kilogram metre square. और क्या कह रहा है? दस रेडियन पर सेकंड का कोणीय त्वरण, अल्फा की वैल्यू दिया है दस रेडियन प्रति सेकंड स्क्वायर का कोणीय त्वरण है। तो उस कह रहा है कि बल आघूर्ण की गणना करनी, टाउ की गणना करनी है यहाँ पर। तो बच्चों हमने आपको फार्मूला जो लिखवाया था वही यूज करेंगे, वही आपको लगाएंगे। क्या बताया था? टाउ बराबर आर इंटू अल्फा। तो बच्चों आइए मान रखते हैं यहाँ पर, यहाँ पर रखते हैं टाउ बराबर आई का मान कितना है? Two point five into alpha, alpha का मान है दस। बेटा जब यहाँ दस का गुणा करेंगे तो पॉइंट हट जाएगा, पॉइंट हटाएंगे जीरो बढ़ाएंगे, दस से दस कटा तो पच्चीस न्यूटन मीटर आ गया आपका आंसर। आप इसे नोट कर लो।
दोस्तों यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट करिए। और भी अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें, तो हम उस पर बहुत ही जल्द से जल्द वीडियो को बनाएंगे। चलिए धन्यवाद।